Hello guys, welcome back to the channel. और मैं आज आपके सामने लेके आया हूँ part 5 of the July W W W current affair series में InternationalRelations का सेकंड पार्ट, जिसमें कि हम जानेंगे Rest of the World के इंडिया से जो रिलेटेड current affairs है उन न्यूज आइटम्स को देखेंगे हम आज के वीडियो में। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये पहली की चार videos July current affair series की ऑलरेडी अपलोड कर दी गई हैं, जो कि आप देख सकते हैं हमारी जुलाई current affairs की प्लेलिस्ट में, जो कि लिंक आपको मैं दे रहा हूं डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो दोस्तों Rest of the World से रिलेटेड current affairs हम जानेंगे आज। इंडियाज नेबरहुड से जो रिलेटेड current affairs थे वो लास्ट वीडियो में हम देख चुके हैं। तो Rest of the World में क्या-क्या इंपॉर्टेंट न्यूज रही इंडिया के रिलेशन में वो देखते हैं, क्या-क्या हम आज के वीडियो में देखने वाले हैं। तो सब, तो सबसे पहले हम देखेंगे जो चाइनीज हैं उन्होंने क्लेम किया है Vladivostok, एक सिटी है रशिया के अंदर फार ईस्ट में, उसको चाइनीज जो नेटिजन्स हैं उन्होंने क्लेम किया था, उसके बारे में जानेंगे। फिर हम जानेंगे USS Nimitz and US Ronald Reagan जो कि एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं वो यूएसए ने डिप्लॉय कर दिए हैं साउथ चाइना सी में। इससे क्या जियोपॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो जानेंगे हम। UNCLOS के बारे में जानेंगे जो कि एक यूएन ट्रीटी है related to laws of seas, इसके बारे में जानेंगे। ये फ्रीडम ऑफ नेविगेशन इंश्योर करने के लिए है ट्रीटी इंटरनेशनल वाटर के अंदर। यूएस ने Chinese Consulate एक शट डाउन कर दी है, उसके बारे में जानेंगे और उसमें चाइना ने कैसे रिस्पॉन्ड किया है इस न्यूज़ पे वो भी देखेंगे। फिर रशिया ने S four hundred एक बहुत इंपॉर्टेंट सिस्टम है, ये क्या होता है इसके बारे में जानेंगे। इसकी डिलीवरी चाइना में डिले कर दी है, पोस्टपोन कर दी है। तो ऐसा क्यों किया रशिया ने, S four hundred क्यों इतना इंपॉर्टेंट सिस्टम है, क्यों चाइना इसे लेना चाहता है, ये सब जानेंगे हम। New French PM अपॉइंट किए गए हैं, वो जानेंगे कौन है। कुवैत ने एक एक्सपैट कोटा बिल पास करा है। अब ये एक बिल किसी और कंट्री का इंडिया को कैसे इफेक्ट कर रहा है ये देखेंगे हम। यूएस ने WHO से कंप्लीटली विड्रॉ कर लिया है, ऑफिशियली नोटिफाई कर दिया था यूनाइटेड नेशंस को कि हम विड्रॉ कर रहे हैं WHO से, उस न्यूज को बारे में जानेंगे। इंडिया ईयू समिट के बारे में जानेंगे, यूरोपियन यूनियन क्या है उसके बारे में भी हम डिटेल में समझेंगे कि यूरोपियन यूनियन बना कैसे था और उसका सिग्निफिकेंस क्या है। फिर टिकटॉक ने एग्जिट कर लिया है Hong Kong के अंदर से, ऐसा क्यों किया है ये देखेंगे। फिर hagia sophia mosque ये कहाँ पे स्थित है और इसका क्या सिग्निफिकेंस है, क्यों ये न्यूज में रही है, इसके बारे में जानेंगे।
और लास्ट में हम जानेंगे कि यूएस ने इनवाइट किया है जी सेवन में इंडिया को, पीएम ने की नोट एड्रेस दिया है un ecosoc में। तो un ecosoc क्या है इसके बारे में जानेंगे। और लास्ट में हम देखेंगे कि सूरीनाम के, जो कि एक कंट्री है साउथ अमेरिका में, उसके नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं, उसका इंडिया से क्या रिलेशन है, ये क्यों न्यूज में आए, ये देखेंगे हम आज के वीडियो में। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं हम पहली न्यूज आइटम से, Chinese claim Vladivostok. तो 160th एनिवर्सरी थी फाउंडिंग ऑफ Vladivostok, उस सिटी की फाउंडेशन की 160th एनिवर्सरी पे चाइना के जो सोशल मीडिया यूजर्स थे, जो कि नेटिजन्स थे चाइनीज, उन्होंने क्लेम किया है कि Vladivostok एक्चुअली में चाइना का पार्ट था। तो Vladivostok एक रशिया की सिटी है फार ईस्ट में, वो मैं आपको मैप में दिखाऊंगा कहाँ पे है, और ये लार्जेस्ट पोर्ट है रशिया का ऑन द पैसिफिक ओशन. तो ये हिस्टोरिकली चाइना का पार्ट था, पर उसको कैसे रशिया ने ले लिया, कैसे रशिया का पार्ट बन गया वो, वो भी मैं बताऊंगा आपको। तो ये जो क्लेम से पहले हम ये जान लेते हैं कि चाइना ने ऑफिशियली क्लेम नहीं किया है Vladivostok को, ये चाइनीज पीपल जो इंटरनेट यूजर्स हैं, सोशल मीडिया यूजर्स हैं, उन्होंने ये ऐसा लिखा था। बहुत सारे ट्वीट्स हो गए थे या बहुत सारे सोशल मीडिया पोस्ट हो गए थे ऐसे, तो उनके बेसिस पे ये न्यूज आइटम बन गई थी। तो बिफोर 1860 जो Vladivostok शहर है ये था चाइनीज क्विंग डायनेस्टी का पार्ट था, उसके अंडर आता था, उसके रूल के अंडर आता था। फिर जो वहां पे ओपियम वॉर्स हुई चाइनीज, रशियंस, ब्रिटिश और फ्रेंच के बीच में, उसके बाद ये ट्रीटी की गई जिसके अकॉर्डिंग Vladivostok जो था उस ट्रीटी के अकॉर्डिंग रशिया का पार्ट बन गया था। तो चाइनीज जो पीपल हैं, चाइना जो है वो मानता है कि जो Vladivostok है वो आउटर मंचूरिया रीजन जो है, मंचूरिया रीजन जो है उसका आउटर मंचूरिया का पार्ट मानता है Vladivostok को। लेकिन फिर इस हिसाब से तो वो चाइना कुछ भी क्लेम कर सकता है कि दस, दस एक हजार साल पहले क्या था, तो ट्रीटी के अकॉर्डिंग तो ये रशिया का चला गया। लेकिन उसके बाद बहुत सारे एग्रीमेंट्स की गए चाइना और रशिया के बीच में, 1991 में, 1994 में, 2004 में, 2008 में, और उसके लिए रशिया ने बहुत सारे आइलैंड्स भी दिए चाइना को इसको कॉम्पनसेट करने के लिए। तो ये Vladivostok का उसमें कोई मेंशन नहीं था, तो ये करंटली रशिया का ही पार्ट है Vladivostok. तो मैप में आप देख सकते हैं Vladivostok मैंने हाईलाइट किया हुआ है, ये नॉर्थ कोरिया के बिल्कुल पास है और पैसिफिक ओशन में रशिया का सबसे बड़ा पोर्ट है। ये बहुत ही मॉडर्न सिटी है ये, और साइबेरियन रीजन के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट है। जो रशिया का साइबेरिया का रीजन है तो बर्फ ही रहती है वहाँ पे पूरे टाइम, तो उस एरिया में ये बहुत ही एक मॉडर्न सिटी बनाई है रशिया ने। और ये आप देख सकते हैं जापान के भी पास है, तो बड़ी बड़ी कंट्रीज के पास है, बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट है ये रशिया का।
अगली न्यूज़ पे आ जाते हैं। US Nimitz and Ronald Reagan को डिप्लॉय कर दिया है साउथ चाइना सी में यूएसए ने। तो यूएसए के ये दो एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं जिनको कि उन्होंने डिप्लॉय करा है साउथ चाइना सी में। अब ऐसा क्यों किया है? To ensure freedom of navigation. तो साउथ चाइना सी में इस ईयर के बिगनिंग से जब से कोरोना वायरस का इशू शुरू हुआ है तो चाइना का एग्रेशन बढ़ गया है और कंट्रीज के अगेंस्ट में साउथ चाइना सी रीजन के अंदर। तो उसको काउंटर करने के लिए, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन को इंश्योर करने के लिए इस रीजन में ये दो एयरक्राफ्ट कैरियर यूएस ने डिप्लॉय करे थे। तो चाइना जो है वो 90% of South China Sea region को क्लेम करता है और उनके बहुत सारे डिस्प्यूट हैं आसपास के जो नेशंस हैं उनसे, जैसे कि Brunei, Malaysia, Philippines, Taiwan, Vietnam. और ये बहुत सारे आइलैंड्स के ऊपर डिस्प्यूट्स हैं इस रीजन के अंदर चाइना के इन सारी कंट्रीज के खिलाफ। तो China 90% of the region claim करता है। इसको काउंट करने के लिए ये भेजे गए हैं दोनों। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि three trillion dollars of trade जो है यहाँ से इतना होता है इस रीजन के अंदर, और इसमें ऑयल एंड नेचुरल गैस के बहुत सारा रिजर्व्स हैं, इसलिए चाइना इस रीजन को क्लेम करता है। इससे रिलेटेड फैक्ट, यूएस निमिट्स ने जो इनका पूरा ये ग्रुप है, स्ट्राइक ग्रुप है, इसने इंडियन नेवी के साथ इंडियन ओशन में जुलाई के आखिरी वीक में एक एक्सरसाइज भी की थी, जॉइंट एक्सरसाइज की थी इंडियन नेवी के साथ। अब SCS रीजन इससे रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो मैं SCS रीजन बताता हूँ आपको कि है क्या, साउथ चाइना सी में है क्या। तो ये साउथ चाइना सी का आप मैप में देख सकते हैं कि बहुत सारे आइलैंड्स हैं इसके अंदर छोटे-छोटे, और कुछ इसके अंदर चाइना ने आइलैंड्स या एटॉल्स जो होते हैं छोटे-छोटे उनको बड़ा करके अपने बेस बनाने शुरू कर दिए हैं इस रीजन के अंदर। तो जो आप रेड लाइन देख रहे हैं इस मैप के अंदर, ये सारा एरिया, इसके अंदर जितने भी आइलैंड्स हैं और जितनी भी सी का एरिया है, ये सब चाइना क्लेम करता है, ठीक है। और बाकी कंट्रीज जैसे कि वियतनाम देख रहे हैं आप, इसके अंदर आप ब्लू लाइन से उनके एरियाज वो जो क्लेम करते हैं, फिर ऐसे फिलीपींस के हैं येलो लाइन से आप देख सकते हैं ब्रुनई के और मलेशिया के। तो ऐसे ही अलग-अलग कंट्रीज जो हैं इसके अंदर अपने एरियाज क्लेम करती हैं। चाइना आप देख सकते हैं नाइन डैश लाइन इसे कहते हैं, रेड लाइन जो आप देख रहे हैं, इस नाइन डैश लाइन के अंदर सारे के सारे आइलैंड चाइना क्लेम करता है। इसमें से इंपॉर्टेंट कौन से हैं? Spratly islands, Paracel island and Scarborough Shoal, ये इंपॉर्टेंट आइलैंड्स हैं जिनके रिलेटेड डिस्प्यूट्स हैं चाइना के। तो ये मैंने आपको बता दिए हैं, ये सारे क्लेम करता है चाइना, जो मैं आपको आइलैंड्स इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है बता दिए। इसके अंदर इन्होंने सी के अंदर मिट्टी भर भर के लैंड रिक्लेमेशन से एक बेस भी बना ली है, कई जगह एयरपोर्ट लैंडिंग स्ट्रिप्स भी बना ली है जहाँ पे इनके एयरफोर्स के प्लेन्स भी लैंड कर सकें। तो ये सारा चाइना ने आखिरी दस साल के अंदर इस एरिया को डेवलप किया है और ये इस पूरे एरिया को क्लेम करता है।
अब इससे रिलेटेड फैक्ट मैं बता देता हूँ। इन July 2016 आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल एक कंस्टिट्यूट की गई थी, जो उसका एक रिजल्ट आया था। ये ट्राइब्यूनल कंस्टिट्यूट की गई थी UNCLOS के अंदर, यानी United Nation Convention on Law of Seas. इसके अंडर ये ट्रिब्यूनल कंस्टिट्यूट की गई थी और July 2016 में उसने रूलिंग दी थी और ये रूलिंग थी चाइना के अगेंस्ट। इसमें फिलीपींस जीत गया था और ये कहा गया था जो एरियाज इसके अंदर फिलीपींस ने पुटअप किए हैं वो फिलीपींस के हैं, चाइना के लिए नहीं। पर चाइना इसे पूरी तरह रिजेक्ट कर दिया और इसको इग्नोर कर दिया और वो अभी भी इन सारे एरियाज पे क्लेम करता है फिलीपींस के जो आइलैंड्स हैं एज पर दिस ट्राइब्यूनल जो फिलीपींस को अवार्ड कर दिए गए थे। तो UNCLOS क्या है पहले ये देख लेते हैं। United Nation Convention on Laws of the Sea, तो ये क्या है इसके बारे में जान लेते हैं। ये एक इंटरनेशनल अग्रीमेंट है जो कि रिजल्ट हुआ था United Nation Conference on Laws of Seas, जो कि ये कॉन्फ्रेंस की गई थी। इसकी थर्ड कॉन्फ्रेंस से जो एग्रीमेंट निकल के आया था उसको कहा जाता है UNCLOS, ठीक है। तो ये डिफाइन क्या करता है कि किस कंट्री के क्या राइट्स हैं और क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं किस पर्टिकुलर ओशन के अंदर। तो उनके आसपास का जो ओशन है कंट्री का, टेरिटरी के जो आसपास ओशन है उसके अंदर किस कंट्री के कितनी लिमिट होगी, क्या-क्या क्लेम्स होंगे, क्या-क्या राइट्स होंगे, ये डिफाइन करता है UNCLOS की जो एग्रीमेंट है। और ये कब फोर्स में आया था? ये आया था 1994 में। और इससे रिलेटेड एक फैक्ट है कि यूनाइटेड स्टेट्स जो है, यूएस जो है, वो इसको मानता जरूर है कि ये एक इंटरनेशनल लॉ है, पर उसने खुद इसको रेटिफाई नहीं किया है। तो इसके अंदर क्या है, ये जो मैं आपको फिगर देख रहे हैं ये समझाता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे आपको क्लियर होगा। ये फिगर से मैं आपको समझा देता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि फिगर से आप समझ पाएंगे कि इस एग्रीमेंट का सिग्निफिकेंस क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। तो देखिए, ये अगर बेस लाइन है, अगर किसी की भी ये शोर लाइन है, एवरेज जो बेस लाइन है किसी भी कंट्री की, उसकी टेरिटरी की, उसके 12 नॉटिकल माइल्स तक, 12 नॉटिकल माइल्स तक वैसा ही उस कंट्री के राइट्स होंगे जैसे कि उस कंट्री के अपनी लैंड पे होते हैं। तो मतलब 12 नॉटिकल माइल्स तक पानी के अंदर उस कंट्री के उतने ही राइट्स हैं जितने उसकी अपनी लैंड पे, वैसे ही राइट्स होंगे, ठीक है। फिर 12 नॉटिकल माइल्स की कॉन्टिगुअस जोन होती है, ये एक तरह से बफर जोन है। और 200 nautical miles from the base line, base line से 200 नॉटिकल माइल्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने सुना भी होगा, इसको कहते हैं एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। यहाँ पे इकोनॉमिक एक्सक्लूसिव राइट्स होंगे, यहाँ पे जो भी ऑयल एंड नेचुरल गैस मिलेंगी, जो भी फिशरीज होंगी, इकोनॉमिक एक्टिविटी के लिए यहाँ पे उस कंट्री के लिए एक्सक्लूसिव राइट है। तो इसमें सिर्फ इकोनॉमिक एक्टिविटी के लिए है, 12 नॉटिकल माइल्स में पूरे टेरिटरियल राइट्स की तरह है, ठीक है। तो ये डिफरेंस है दोनों में।
और इंटरनेशनल वाटर कहाँ से होंगे? जो 12 नॉटिकल माइल्स टेरिटोरियल जोन है उसके आगे सारा होगा वो इंटरनेशनल वाटर्स में आएगा, चाहे 200 नॉटिकल माइल्स तक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होंगी। तो ये UNCLOS डिफाइन करता है कि क्या क्या पार्ट, क्या क्या राइट्स हैं कंट्री के पानी के अंदर, कौन सा पार्ट है ओशन का वो इंटरनेशनल वाटर्स के अंदर आता है। अगली न्यूज पे आ जाते हैं, Chinese consulate shut down in Houston. Houston एक जगह है टेक्सास स्टेट के अंदर, यूनाइटेड स्टेट्स की, उसके अंदर चाइना की कॉन्सुलेट को शट कर दिया है चार डेकेड्स के बाद यूएसए ने। अब इन पे इल्जाम क्या लगाया गया था कि ये हब ऑफ स्पाइंग बन चुके हैं और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी थेफ्ट करते हैं और ये लोग इंफॉर्मेशन पास ऑन करते हैं चाइना में इस एम्बेसी के थ्रू। तो यहाँ पे एक फायर भी रिपोर्ट की गई थी कि कहा गया था कि डॉक्यूमेंट्स को भी जलाया गया है। इसके अंदर यूएस ने टाइम दे दिया था कि आपको बहत्तर घंटे के अंदर ये खाली करनी है पूरी। तो ये बहुत एक ऑकवर्ड सिनेरियो हो गया था और इसके बाद इसको बंद कर दिया गया था इस थेफ्ट के चार्जेस पे और एस्पियोनाज चार्जेस पे, मतलब जासूसी के कारण इस कॉन्सुलेट को यूएस ने बंद कर दिया। अब इसके रिटेलिएशन में चाइना ने क्या करा, उन्होंने भी यूएस का एक कॉन्सुलेट बंद कर दिया। कहाँ पे? शेंडू में बंद करा है। शेंडू चाइना में एक सिटी है, वहां पे यूएस का कॉन्सुलेट चाइना ने बंद कर दिया। तो ये दो इंपॉर्टेंट आप याद रख लीजिए, Houston Texas and Chengdu in China, ये बंद कर दिए गई हैं कॉन्सुलेट्स। अगली न्यूज देख लेते हैं, Russia suspends S four hundred delivery to China. तो एस फोर हंड्रेड ये जो आप फिगर में देख रहे हैं, ये एक डिफेंस का इक्विपमेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट है। इसकी डिलीवरी होनी थी रशिया से चाइना में, इसको डिलीवरी को डिले कर दिया है रशिया ने फॉर द टाइम बीइंग। अब ऐसा क्यों करा देखते हैं। तो साइटिंग दैट अगर इसको डिलीवरी करेंगे तो ये एंटी कोविड एक्शंस को पीपल लिबरेशन आर्मी जो चाइना की है उसके जो एंटी कोविड एक्शंस हैं उसके लिए ये ऑब्स्ट्रक्शन पैदा करेगा और जो पर्सनल इन्वॉल्व होंगे दोनों साइड में उनको कोविड के अंदर आपस में ये मीट करने से ये फैल सकता है, इसलिए उनकी जो एक्शंस हैं उनको इफेक्ट करेगा ये। तो इस बेसिस पे रशिया ने बोला है कि हम अभी सस्पेंड कर रहे हैं इसकी डिलीवरी। लेकिन इससे रिलेटेड एक न्यूज़ ये भी है कि पहले कहा गया था कि रशिया ने एक्यूज करा है चाइना को ऑफ स्पाइंग, तो इसलिए भी हो सकता है कि रशिया ने सस्पेंड कर दी है ये डिलीवरी। तो ये सारी स्पेकुलेशंस हैं और लेकिन ऑफिशियल स्टेटमेंट में ये कहा गया कि ये कोविड से रिलेटेड है, इसलिए इसको अभी के लिए सस्पेंड करा जा रहा है। अब ये है क्या, एस फोर हंड्रेड है क्या और ये इंपॉर्टेंट क्या और इंडिया के लिए कैसे इंपॉर्टेंट है वो भी बताता हूँ मैं आपको। तो ये एक है, एक तरह से शील्ड की तरह काम करता है इनकमिंग बैलिस्टिक मिसाइल्स के लिए। जो अगर मिसाइल्स कोई आपके ऊपर दाग देता है कंट्री के ऊपर किसी और देश से, तो ये उन इनकमिंग मिसाइल्स को हवा में ही तोड़ देता है और ये एक तरह से शील्ड बना देता है प्रॉपर सिटी के आसपास कि उस एरिया में कोई बैलिस्टिक मिसाइल अटैक नहीं कर पाएगी या क्रूज मिसाइल अटैक नहीं कर पाएगी, ये हवा में ही उस मिसाइल को मार गिराएगा।
तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी है। ये अभी सिर्फ अमेरिका और रशिया के पास ही है और इन्होंने दोनों जो सिस्टम्स हैं ये बाकी सारी कंट्रीज जो हैं वो एक्वायर करना चाहती है। तो इंडिया भी इसके लिए एक डील कर रही है रशिया से, वो ऑन गोइंग है, प्रोसेस में है। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इंडिया भी ये एक्वायर करने वाला है रशिया से। तो मैंने कि जैसे बताया ये इनकमिंग मिसाइल्स को बीच में हवा में ही तोड़ देता है, 30 किलोमीटर आसमान में तोड़ सकता है और 400 किलोमीटर दूर तक ये वार कर सकता है। इनकमिंग मिसाइल को 400 किलोमीटर दूर ही तोड़ सकता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट शील्ड का काम करता है ये S400। और जो यूएस के पास इसका काउंटर पार्ट है, जो यूएस ने भी ऐसा सिस्टम जो डेवलप करा है उसको थार्ड के नाम से जानते हैं आप। ये लास्ट ईयर साउथ कोरिया में डिप्लॉय कर दिया गया था जब उनको लगा था कि नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया पर अटैक ना कर दे, तो ये थार्ड वहां पे डिप्लॉय कर दिया था यूएसए ने। तो इसका फुल फॉर्म क्या है? Terminal high altitude area defence system. तो ये इसका काउंटर पार्ट है थार्ड का S400। अगली न्यूज, तो New French PM अपॉइंट किए गए हैं एमानुएल मैक्रॉन जो कि प्रेसिडेंट हैं फ्रांस के, उन्होंने जॉन कैस्टेक को नया प्राइम मिनिस्टर बना दिया है फ्रांस का। और पहले फ्रांस के प्राइम मिनिस्टर कौन थे? एडवर्ड फिलिप। तो जॉन कैस्टेक्स ये आप पिक्चर में देख सकते हैं, इनको नया पीएम बनाया गया है। और ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि एक स्पेशल फ्रेंच कोर्ट ने ऑर्डर कर दी थी इन्वेस्टिगेशन पिछले प्राइम मिनिस्टर के against due to bad handling of Covid crisis. तो इसलिए पुराने जो पीएम थे एडवर्ड फिलिप, उनको रिजाइन कराया गया और ये नए पीएम बना दिए गए जॉन कैस्टेक। अगली news, Kuwait approves expat quota bill. अब ये कुवैत में एक लेजिस्लेशन पास हुआ है, उसका इंडिया में इफेक्ट पड़ रहा है, वो जान लेते हैं कि ऐसा क्यों हुआ है। तो एक कुवैत की जो नेशनल असेंबली है उसने कमेटी बनाई थी, उन्होंने अप्रूव कर दिया है ये एक्सपैट कोटा बिल। इससे क्या होगा कि 8 लाख इंडियंस को कुवैत से धीरे धीरे निकाला जाएगा बाहर। अब ऐसा क्या है जान लेते हैं कि प्रेजेंटली जो है 4.3 मिलियन पीपल हैं जो कुवैत के हैं, सिटीजन्स हैं, उसमें से 3 मिलियन जो हैं वो एक्सपैट्स हैं। एक्सपैट मतलब जो वहाँ के मूल निवासी नहीं है, जो बाहर के देशों से आके वहाँ पे सेटल हो गए हैं और अब सिटीजनशिप हासिल कर लिए वहाँ की। और इसमें से 1.45 मिलियन इंडियन है, यानी 14 लाख के साढ़े चौदह लाख इंडियंस हैं। तो इनका प्लान क्या है इस बिल के अकॉर्डिंग कि धीरे धीरे जो 70% एक्सपैट पॉपुलेशन है अभी उसको 30% एक्सपैट कर दिया जाएगा। तो ये बहुत बड़ा जोल्ट है, इंडियंस को वहां से निकाला जाएगा धीरे धीरे। और ये इंपॉर्टेंट क्यों? क्योंकि कुवैत जो है वो one of the largest source of foreign remittance है जो कि इंडिया में आती है। कुवैत में जो लोग रहते हैं, इंडियंस वहां काम करते हैं, वो इंडिया में फॉरेन एक्सचेंज भेजते हैं। तो ये one of the largest source है जो कि कि 4.8 बिलियन यूएसडी इन्होंने 2018 में इंडिया में भेजा था। तो ये इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, क्योंकि कोविड की वजह से जॉब लॉसेज हुए हैं, तो लोग वहां पे देख रहे हैं कि, कि अपने जो वहां के मूल निवासी हैं उनको जॉब्स दी जाए, तो उस डायरेक्शन में ये बिल पास किया है कुवैत ने।
तो पर्शियन गल्फ में आठ कंट्रीज हैं, वो मैं आपको मैप में दिखा देता हूँ कौन कौन सी है। Bahrain, Iran, Iraq, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia and UAE. तो मैप में देख लेते हैं पर्शियन गल्फ क्या है। तो ये जो सारा एरिया इसको कहा जाता है पर्शियन गल्फ। पर्शिया जो है वो ईरान का पुराना नाम है, उसको ईरान को पहले पर्शिया कहा जाता था। तो ये है ईरान, इसकी कैपिटल है तेहरान। ये है इराक, इसकी कैपिटल है बगदाद। ये है सऊदी अरेबिया, इसकी कैपिटल है रियाद। ये है कुवैत, छोटी सी कंट्री है, one of the most prosperous country है पर्शियन गल्फ की। तो ये कुवैत है, इसकी कैपिटल है कुवैत सिटी। फिर ये बहरीन है, छोटी सी कंट्री, इसकी कैपिटल है मानमा। फिर है कतार, इसकी कैपिटल है दोहा। ये है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, इसकी कैपिटल है अबू धाबी। यहाँ पे भी दुबई भी है पर कैपिटल इसकी अबू धाबी है, ये याद रखनी है। फिर है ओमान, जिसकी कैपिटल है मस्कट। तो ये सारा है पर्शियन गल्फ। और ये जो आप देख रहे हैं इसको कहा जाता है स्ट्रेट ऑफ हुमरूस। ये दो लैंड मासेस के बीच में छोटा सा स्ट्रेट है, तो ये भी एक चोक पॉइंट है, इंटरनेशनल चोक पॉइंट, जैसे कि स्ट्रेट ऑफ मलाका है, ये भी एक इंपॉर्टेंट स्ट्रेट ऑफ हुमरूस जो है ये इंपॉर्टेंट चोक पॉइंट है। हुमरूस एक आइलैंड है ईरान के अंदर, इसलिए इसका नाम स्ट्रेट ऑफ हुमरूस रखा गया है। तो दोस्तों इसके साथ ही हमने वेस्टर्न एशिया में जो पर्शियन गल्फ की कंट्रीज हैं वो भी समझ ली। पिछले जून वाले इशू में मैंने आपको इंडियन ओशन की भी कंट्रीज बताई थी, फिर मैंने आपको आसियान की जो दस कंट्रीज हैं उनके बारे में भी बताया था जून वाले इशू में, सेंट्रल एशिया की कंट्रीज भी बताई थी उनकी कैपिटल्स के साथ। तो ऐसे धीरे धीरे करके हमने सारी की सारी एशिया के अंदर इंपॉर्टेंट कंट्रीज के बारे में जान लिया है। और मेरा आगे भी यही रहेगा कि इन current affairs के साथ जो स्टैटिक ज्योग्राफी का पार्ट है उनकी कंट्रीज मैं आपको साथ साथ दिखाता रहूंगा और बताता रहूंगा उनकी सिग्निफिकेंस क्या है जियोपॉलिटिकल एरिना में। अगली न्यूज आइटम पे आते हैं, Trump officially withdraws from WHO। तो डोनाल्ड ट्रंप ने यूएस को विड्रॉ कर लिया है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से। तो यूएस ने ऑलरेडी हॉल्ट कर दी थी अपनी फंडिंग अप्रैल में, क्योंकि उन्होंने अक्यूज करा था कि चाइना जो है उसकी साइड ली जा रही है, WHO ने चाइना की साइड ली और ये जो पैंडेमिक है कोरोना वायरस का, कोविड का, उसको पहले नहीं लाया गया सामने वर्ल्ड के, तो उस वजह से ये पूरी दुनिया में फैल गया। तो इस वजह से WHO की क्रेडिबिलिटी पे ये एक्विजिशन थी और इसकी फंडिंग अप्रैल में ही बंद कर दी थी। तो उन्होंने अब ट्रंप ने ये यूएस का डिसीजन यूनाइटेड नेशंस को फॉर्मली कन्वे कर दिया कि हम विड्रॉ कर रहे हैं WHO से, क्योंकि they have failed to make the requested and greatly needed reforms, reforms नहीं कर पाए, इसलिए हम विड्रॉ कर रहे हैं। और इसके लिए रिलेटेड फैक्ट यह है कि यूएस जो था वो सिंगल लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर था वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का, और ये approximately 450 million dollars per annum देता था, और चाइना सिर्फ इसका 10% देता है। ये डोनाल्ड ट्रंप की स्पीचेस में आपने पिछले छः महीने में बहुत बारी सुना होगा कि सिर्फ चाइना 10% देता है, फिर भी WHO ने चाइना की साइड ली। तो ये आप देख सकते हैं, इसलिए इन्होंने विड्रॉ कर लिया है, ठीक है। तो WHO के बारे में मैं आपको पूरा जुलाई के current affairs सीरीज में बता चुका हूं, उसको भी आप देख सकते हैं जुलाई की प्लेलिस्ट में जाके। अगली news, India European Union virtual summit, India EU virtual summit. तो पीएम मोदी ने को चेयर किया है fifteenth India EU summit after a gap of nearly three years. Nearly तीन साल के बाद 2017 में हुआ था लास्ट टाइम, उसके बाद अब कराया गया है ये समिट। और को चेयर किया था मोदी जी ने, और इसके को चेयर्स बाकी दोनों कौन से थे? यूरोपियन काउंसिल के हेड थे, प्रेसिडेंट थे चार्ल्स मिशेल और president of European Commission Ursula von der Leyen. तो ये दो लोगों ने इनके साथ, पी मोदी जी के साथ को चेयर किया था इस समिट को। अब ये यूरोपियन काउंसिल क्या है, यूरोपियन कमीशन क्या है, ये मैं आपको आने वाली स्लाइड्स में एक्सप्लेन करेंगे हम। जब हम देखेंगे कि ईयू के पार्ट्स क्या क्या हैं तब मैं आपको बताऊंगा ये क्या है। अब इसके अंदर क्या क्या अप्रूव किया गया है, इसमें रोड मैप डिसाइड किया गया कि 2025 तक क्या इन हमारी इंडिया ईयू की पार्टनरशिप जो है, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, उसकी डायरेक्शन क्या होनी चाहिए, उसके रोड मैप को फाइनलाइज किया गया। जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है ईयू के साथ जो हम अभी करना चाहते हैं, जिसकी डिस्कशंस चल रही हैं, जिसको कि कहा जाता है बिटिया, यानी कि बायलेटरल ट्रेड इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट, जो कि 2007 में जिसकी टॉक शुरू हुई थी, उसको दोबारा रिवाइव की गई है टॉक्स को, और इस डायरेक्शन में प्रोसीड करने को कहा गया। और इससे रिलेटेड फैक्ट यह है कि ईयू जो है वो इंडिया का लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है एज अ ग्रुप। तो ईयू अगर हम एज अ ग्रुप देखेंगे तो सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है, अगर कंट्री वाइज देखेंगे तो यूएस है एट प्रेजेंट। अब डिफरेंसेस क्या क्या हैं, तो जो यू ईयू वाले हैं वो ऑटोमोबाइल्स में अच्छे हैं, डेयरी प्रोडक्ट्स अच्छे हैं, उन वो वाइन्स में उनको एडवांटेज है। तो इस सब के लिए ईयू चाहता है कि इंडिया अपनी डोमेस्टिक इकोनॉमी खोले। इंडिया चाहता है ईयू उसे डेटा सिक्योर स्टेटस दे दे, जिससे कि आईटी कंपनीज को फायदा हो। अभी इंडिया जो है वो डेटा सिक्योर नेशन की लिस्ट में नहीं आता है ईयू की, इसलिए वो जब कुछ अवार्ड होते हैं वहाँ पे किसी भी कंट्री में ये आईटी की फील्ड में, तो इंडिया को डिसएडवांटेज रहते हैं। तो ये चाहता है इंडिया। इसके अंदर और क्या क्या डिसीजंस लिए गए, India EU civil nuclear pact को फाइनलाइज कर लिया गया, जिससे कि न्यूक्लियर एनर्जी को पीसफुल पर्पसेज यानी इलेक्ट्रिसिटी वगैरह के लिए कैसे यूज किया जाएगा, उस पैक्ट को फाइनलाइज कर लिया गया। साइंस एंड टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट को फाइनल कर लिया गया, उसको रिन्यू कर दिया गया अगले पांच साल के लिए। न्यू मैरीटाइम सिक्योरिटी डायलॉग को स्टार्ट किया गया मैरीटाइम सिक्योरिटी इंश्योर करने के लिए, कहाँ पे, वेस्टर्न इंडियन ओशन में। अभी ये सारे नेशंस में आपको कौन कौन से हैं वेस्टर्न इंडियन ओशन में वो बता चुका हूँ जून के current affairs में। और क्या लिया गया decision, it decided to strengthen India EU clean energy and climate partnership. तो ईयू जो है वो क्लाइमेट चेंज और क्लीन एनर्जी की दिशा में बहुत ज़्यादा एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है। काफ़ी जो नेशंस हैं इसके बहुत इस दिशा में काम करते हैं, तो इन्होंने इस स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को भी स्ट्रेंथन करने का डिसीजन लिया, स्पेशली इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो कि इंडिया ने स्टार्ट किया था और ईयू ग्रीन डील। तो इस दिशा में भी स्ट्रेंथन करना है इंडिया की और ईयू की पार्टनरशिप को।
अब यूरोपियन यूनियन क्या है इसके बारे में जान लेते हैं। यूरोपियन यूनियन एक एज अ ऑर्गेनाइजेशन क्या है। तो European Union is an unique economic and political union. तो इकोनॉमिक यूनियन है ये और पॉलिटिकल यूनियन भी है बिटवीन 27 ईयू कंट्रीज, जो कि पूरे यूरोप को मैक्सिमम कवर करता है। तो इसमें 27 कंट्रीज हैं और ये इकोनॉमिक भी यूनियन है और पॉलिटिकल भी यूनियन है। दो चीजें इसमें हमें इससे पता चली। ये कब क्रिएट किया गया था? ये स्टार्ट हुआ था एज अ इकोनॉमिक यूनियन। इसको इकोनॉमिक यूनियन की तरह यूज किया गया था, इकोनॉमिक कम्युनिटी की तरह इसको इन्विजन किया गया था। इन 1958 में स्टार्ट किया गया था इसको आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर, जिससे कि ये छोटी छोटी यूरोप की कंट्रीज हैं ये जब एक साथ मिलके इकोनॉमिक फील्ड में आएंगी तो ये इनको बाहर के देशों से डील करने में आसानी होगी और आपस में भी इनका ट्रेड अच्छा रहेगा। तो इसको ऐसे इकोनॉमिक यूनियन इन्विजन किया गया था। उस समय इसमें सिर्फ छह ही कंट्रीज थी, Belgium, Germany, France, Italy, Luxembourg and the Netherlands. उसके बाद 22 कंट्रीज इसके अंदर ऐड की हुई धीरे धीरे और यह सिंगल मार्केट बन गया यूरोप की और बहुत बड़ी मार्केट बन गया था ये। इसके अंदर से फिर 31 जनवरी 2020 को यूनाइटेड किंगडम ने यूरोपियन यूनियन को छोड़ दिया, जिसको कि हम ब्रेक्सिट के नाम से जानते हैं। फिर यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी जो बनी थी 1958 में, उसका नाम चेंज कर दिया गया 1993 में, इसको यूरोपियन यूनियन बना दिया गया 1993 में एज पर मैस्ट्रिच ट्रीटी। एक ट्रीटी हुई थी मैस्ट्रिच, हॉलैंड में एक जगह है, नेदरलैंड में एक जगह है, वहां पे एक ट्रीटी की गई और इसका नाम चेंज करके यूरोपियन यूनियन कर दिया गया। ये इकोनॉमिक यूनियन से इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल यूनियन बना दिया गया। तो जिसको इकोनॉमिक यूनियन की तरह एनविजन किया गया था 1958 में, अब उसके अंदर क्या क्या गया, पॉलिसी एरियाज पे भी कोलैबोरेशन करेंगे ये लोग, क्लाइमेट में भी करेंगे, एनवायरनमेंट पे भी करेंगे, हेल्थ पे भी करेंगे, एक्सटर्नल रिलेशंस बाकी देशों से कैसे होने चाहिए उस पर करेंगे, सिक्योरिटी, जियोपॉलिटिकल, ये सब एरियाज में ये सारे कोऑपरेट करेंगे। तो इसका पूरी दिशा बदल दी गई 1993 में, ऐड कर दिया गया पॉलिटिकल यूनियन। अब इसकी ऑर्गन्स देख लेते हैं। इसके सेवन बेसिक हैं इसके इंस्टीट्यूशन है जिसको कि हम यू के नाम से जानते हैं। तो ये एक एक करके देख लेते हैं। जो, जो अभी मैंने बताया था कि प्रेसिडेंट ऑफ यूरोपियन कमीशन और यूरोपियन काउंसिल जो को चेयर थे मोदी जी के साथ, तो ये अब ऑर्गेनाइजेशन कौन कौन सी है ये देख लेते हैं। सबसे पहले है यूरोपियन पार्लियामेंट। तो जैसे हमारी पार्लियामेंट है, ये भी एक यूरोपियन पार्लियामेंट बना दी गई है। सुप्रा ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर बनाया गया कि छोटी छोटी कंट्रीज की अपनी पार्लियामेंट तो ही, उन सबके ऊपर भी एक कॉमन बहुत बड़ी पार्लियामेंट है। तो सुप्रा सोवरेन इंस्टीट्यूशंस को ये एनविजन करा है इसके अंदर। तो लेजिस्लेटिव बॉडी है यूरोपियन पार्लियामेंट, इसके अंदर 705 डायरेक्टली इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, 705 डायरेक्टली इलेक्टेड, ठीक है। तो ये जैसे एमपीज को इलेक्ट करते हैं इंडिया में, वैसे ही इसमें इलेक्शंस होते हैं। इसका सेक्रेटेरिएट है ब्रसेल्स के अंदर एंड लग्जमबर्ग के अंदर। ब्रसेल्स बेल्जियम की कैपिटल है।
दूसरा इसके अंदर कौन सा इंस्टीट्यूशन है? यूरोपियन कमीशन। तो ये हमने जाना था president of European commission co-chair था, तो ये क्या है? एग्जीक्यूटिव बॉडी है। तो ये एक तरह से गवर्नमेंट जैसे होती है इंडिया की, एग्जीक्यूटिव आर्म है पॉलिटी की, तो ये यूरोपियन कमीशन एग्जीक्यूटिव बॉडी है इस यूरोपियन यूनियन की, ये अकाउंटेबल होती है यूरोपियन पार्लियामेंट को। तो ये सेम ही है एक तरह से एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर। तो यूरोपियन पार्लियामेंट लेजिस्लेचर है ईयू का और यूरोपियन कमीशन जो है वो एग्जीक्यूटिव बॉडी है। तीसरा, तीसरा है यूरोपियन काउंसिल। अब जो अलग-अलग देशों के हेड्स हैं, प्रेसिडेंट्स हैं, प्राइम मिनिस्टर्स हैं, यूरोपियन यूनियन के जो कंट्रीज हैं, मेंबर कंट्रीज, उनकी जो रेगुलर मीटिंग्स हैं उनको कहा गया है यूरोपियन काउंसिल। तो कमीशन हो गया एग्जीक्यूटिव बॉडी और ये काउंसिल हो गया सिर्फ उनके हेड्स ऑफ स्टेट मिलेंगे, तो उसका नाम हो गया यूरोपियन काउंसिल। और एक काउंसिल ऑफ ईयू भी है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, European council of council of EU. Council of EU is upper house of EU parliament. जैसे हमारी राज्यसभा है, ये council of EU upper house है यूरोपियन पार्लियामेंट का। एक कोर्ट ऑफ जस्टिस है, लग्जमबर्ग में है उसका हेडक्वार्टर जो कि सेट, सेटअप किया गया है कोर्ट ऑफ जस्टिस। ये क्या करता है कि जो यूरोपियन लॉ है वो सही से इंप्लीमेंट हो हर देश के अंदर, और जो यूरोपियन यूनियन के जो डिस्प्यूट्स वगैरह हो जाते हैं किसी भी इंस्टीट्यूशन या मेंबर स्टेट्स के अंदर, उनको रिजॉल्व करता है ये कोर्ट ऑफ जस्टिस, जिसकी की सीट है लग्जमबर्ग के अंदर, एक कंट्री है यू की। और इसका एक मॉनेटरी पॉलिसी को इंप्लीमेंट करने के लिए भी यूरोपियन सेंट्रल बैंक भी बनाया गया है, तो ये इसकी सीट है फ्रैंकफर्ट जर्मनी में। ये मॉनेटरी स्टेबिलिटी इंश्योर करता है मेंबर स्टेट्स के अंदर। और लास्टली है कोर्ट ऑफ ऑडिटर्स, जो कि फाइनेंसेस जो ईयू के हैं उनकी ऑडिट के लिए यूज होता है। उनकी जो मेंबर कंट्रीज को फाइनेंसेस दिए गए हैं वो सही तरह यूज कर रही हैं वो कंट्रीज की नहीं, उसको ये कोर्ट ऑफ ऑडिटर्स देखता है। अब इससे कुछ और रिलेटेड फैक्ट्स ईयू से देख लेते हैं। लास्ट स्लाइड है इसकी ईयू की। कोपनहेगन क्राइटेरिया, कोपनहेगन डेनमार्क की कैपिटल है, तो ये क्राइटेरिया डिफाइन करता है कि किस नेशन की क्या-क्या कंडीशंस होंगी अगर किसी कंट्री को फुलफिल करनी है जो ईयू को ज्वाइन करने के लिए। तो एक सिंगल वर्ड में पूछा जा सकता है ऑब्जेक्टिव टाइप में। और इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि सारे जहाँ पे यूरो यूज होती है वो सारे मेंबर्स ही हैं ईयू के, तो ये ज़रूरी नहीं है कि ईयू उनकी कॉमन करेंसी हो, सारे देशों ने अडॉप्ट नहीं की है कॉमन करेंसी। ईयू के जो मेंबर्स भी हैं पर करेंसी उनकी यूरो नहीं है। अब मेंबर्स कौन-कौन से हैं? ये सारे मेंबर्स हैं Austria, Belgium, Bulgaria, Croatia, Cyprus, Czech Republic, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greece, Hungary, Ireland, Italy, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Malta, Netherlands, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Slovenia, Spain and Sweden. तो ये 27 नेशंस इसके पार्ट है। तो अब मैप में देखिए, ये जो ग्रीन एरिया है ये सारे मेंबर्स हैं यूरोपियन यूनियन के, तो ये मैक्सिमम यूरोप को कवर करता है 27 कंट्रीज में। इसमें इंग्लैंड नहीं है, यूनाइटेड किंगडम नहीं रहा, स्विट्जरलैंड आप देख सकते हैं मैप में नहीं है इसका पार्ट, और नॉर्वे एक इंपॉर्टेंट कंट्री है जो इसका पार्ट नहीं है, जो कि स्कैंडिनेविया में है। कंट्रीज हम किसी और मैप में मैं आपको अच्छे से याद कराऊंगा, eastern Europe, western Europe, northern Europe, ऐसे डिवाइड करके हम इनको सारी को याद कर लेंगे आने वाले वीडियोस के अंदर।
अब आ जाते हैं हम अगली न्यूज़ के अंदर, TikTok exits Hong Kong. TikTok जो कि बैन लगा दिया गया था इंडिया में जून के अंदर, Hong Kong से भी एग्जिट कर लिया। तो ये देख लेते हैं क्या न्यूज़ है। बाइट डांस, ये कंपनी जो है जो ओन करती है टिकटॉक एप्लीकेशन को, जो कि कहा गया वर्ल्ड मोस्ट वैल्यूएबल स्टार्टअप थी, वो Hong Kong से एग्जिट कर गई है, वहां से विड्रॉ कर लिया उन्होंने। क्यों? क्योंकि जो Hong Kong का अंदर नया चाइना का सिक्योरिटी लॉ लगाया गया है, जिसकी कि आप देख सकते हैं डिटेल में हमने देख जाना था जून के current affairs सीरीज में, तो उसको आप पूरा जान सकते हैं कि चाइना सिक्योरिटी लॉ क्या था। तो उसके बेसिस पे ये क्लियर नहीं है कि वेदर Hong Kong पूरा चाइना की जुरिस्डिक्शन के अंडर आएगा कि नहीं, तो इसलिए इन्होंने यहाँ से विड्रॉ कर लिया है। और इसके अंदर ये है कि अगर कोई ऐसा कंटेंट है जो कि डेंजरस है नेशनल सिक्योरिटी को, उसको विड्रॉ करना पड़ेगा अगर इस लॉ के अंदर, तो इस वजह से इन्होंने विड्रॉ कर लिया है। और इस, इसके अंदर फाइन भी किया जाएगा Hong Kong डॉलर वन लाख तक, और छः महीने की प्रिजन भी की जा सकती है इस लॉ के अंदर। तो इस वजह से टिकटॉक ने Hong Kong से विड्रॉ कर लिया है। और अब यूएसए ने भी अल्टीमेटम दे दिया है टिकटॉक को कि आप पंद्रह सितंबर तक अपनी ओनरशिप किसी यूएस कंपनी को बेच दीजिए, नहीं तो आपको यूएसए में भी बैन कर दिया जाएगा। और डाउइन एक वर्जन है टिकटॉक का जो कि चाइना में यूज़ किया जाता है। तो चाइना में बहुत सारी ऐप्स बैन होती हैं, गूगल बैन है वहाँ पे, गूगल मैप्स बैन है, फेसबुक बैन है, तो उन्होंने अपने लोकल ऐप्स बना लिए हैं। तो डाउइन जो है वो टिकटॉक का मेनलैंड चाइना का वर्जन है। hagia sophia mosque, तो ये न्यूज़ में क्यों रही देख लेते हैं। अब थोड़ा सा रह गया ये, थोड़ा सा हम सारे न्यूज़ आइटम फटाफट देख लेंगे। तो आप फोटो में देख सकते हैं ये एक मॉस्क है, बहुत पुरानी मॉस्क है, और ये कहाँ पे, टर्की के अंदर। तो टर्की के अंदर इस्तानबुल सिटी जो है उसके अंदर ये बहुत वर्ल्ड फेमस मॉस्क है, जो कि आप देख सकते हैं पिक्चर के अंदर। इसके अंदर क्या है कि जो टर्की का हाईएस्ट एडमिनिस्ट्रेटिव कोर्ट है उसने एक रूलिंग दी है जिससे कि इस मॉस्क को जो कि म्यूजियम की तरह यूज की जा रही थी अब तक 1934 से, जो कि म्यूजियम बना दी गई थी, उसको दोबारा से मॉस्क डिक्लेयर कर जाएगी टर्की की गवर्नमेंट। तो उन्होंने कर भी दिया है ये, इसको दोबारा मॉस्क डिक्लेयर कर दिया। यहाँ पे दोबारा से इसके अंदर प्रेयर्स भी देना शुरू कर दी हैं लोगों ने। तो ये एक कैथीड्रल टर्न मॉस्क थी जो कि सिक्स सेंचुरी का मॉन्यूमेंट है। सिक्स सेंचुरी एडी में इसको बनाया गया था, इसको बाद में कन्वर्ट कर दिया गया था मॉस्क में, और फिर म्यूजियम में इसको 1934 में कन्वर्ट कर दिया गया था, और अब इसको दोबारा से म्यूजियम से मॉस्क बना दिया गया है। तो और ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट लिस्ट में है, और इसका इंटरनेशनली क्रिटिसिज्म हुआ है। यूनाइटेड स्टेट्स ने भी क्रिटिसाइज करा है इस डिसीजन को, और ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन लीडर्स जो कि ग्रीस स्पेशली उनमें सबसे आगे, उन्होंने क्रिटिसाइज करा इस डिसीजन को। तो ये चर्च था और जब ग्रीस थे उस समय बहुत पावरफुल थे, तो उन्होंने ये ये एक बहुत सिग्निफिकेंट साइट है ग्रीक्स के लिए भी, तो इस वजह से इन्होंने बहुत क्रिटिसाइज किया। तो लोगों ने इसको कंपेयर भी किया कि राम मंदिर टाइप से एक ये सिचुएशन आ गई है टर्की के अंदर, वैसा इन्होंने करा है। अब ग्रीस और टर्की से इससे रिलेशन आपस में बहुत बिगड़े हैं इसकी वजह से, और यहाँ वॉर तक की सिचुएशन जनरेट हो गई है इस डिसीजन की वजह से। और ग्रीस में फ्रांस ने अपने रफाल जेट्स भी भेज दिए थे कि अगर ये लड़ाई होगी तो ये सिक्योरिटी के लिए ग्रीस की वहाँ पे ऑलरेडी रहेंगे। इससे रिलेटेड फैक्ट जान लेते हैं। टर्की के प्रेसिडेंट हैं रेसेप तैयब एर्दोगन और इनकी कैपिटल टर्की की इस्तानबुल नहीं है, लोगों को कंफ्यूजन हो जाती है कभी कभार, इसकी कैपिटल है अंकारा। इस्तानबुल जो है वो एक सिटी है जो कि आप मैप में देख सकते हैं ब्लैक सी और मेडिटेरेनियन सी के ऊपर है, बीच में है, और इसका आधा हिस्सा जो है वो यूरोप में आता है और आधा हिस्सा जो है वो एशिया के अंदर आता है। तो एक ही सिटी के अंदर आधी यूरोप में है और आधी एशिया में है। US invites India to G7। तो डोनाल्ड ट्रंप ने, जैसे कि हमने जून के current affairs में जाना था कि G7 क्या होता है, और ट्रंप सोच रहे थे कि इंडिया को भी इनवाइट करा जाए और G7 को एक्सपैंड कर दिया जाए, तो उसी डायरेक्शन में ट्रंप ने पीएम को इनवाइट करा है, पीएम मोदी को इनवाइट करा है G7 समिट में जो कि यूएसए में होना है। मैं आपको बता चुका हूँ कि इसको एक्सपैंड करे जाने के एक ऑप्शन दिया था डोनाल्ड ट्रंप ने, और इसमें कंट्रीज कौन कौन सी हैं आप देख सकते हैं, और डिटेल में G7 क्या है वो आप देख सकते हैं जून वाली वीडियो के अंदर, जिसका कि लिंक मैं आपको दे दूंगा। दो न्यूज आइटम रह गए हैं, देख लेते हैं क्या है। PM to deliver keynote address in UN ECOSOC। तो United Nation Economic and Social Council जो है, इकोसॉक जिसे कहा गया है, उसका एक सेशन हुआ है न्यूयॉर्क में 17 जुलाई में, उसमें पीएम ने की नोट एड्रेस दिया है। तो ये यूएन एसोसॉक है, इसके बारे में हम जानेंगे आगे। तो पहले थीम देख लेते हैं इसकी क्या थी। थीम थी multilateralism after COVID nineteen, what kind of UN do we need at seventy fifth anniversary. ये बड़ी सी थीम थी इस समिट की, और इसमें इंडिया का जो डेवलपमेंट मोटो है वो मोदी जी ने हाईलाइट करा, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास। ये पीएम मोदी जी ने हाईलाइट करा कि ये सब हमें करना पड़ेगा अचीव सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, जिसमें कि किसी को भी पीछे ना छोड़ा जाए। और पीएम मोदी ने सेवेंटियथ एनिवर्सरी ऑफ एसोसॉक जो कि जनवरी 2016 में हुआ था, उसमें भी ये एड्रेस, की नोट एड्रेस दिया था यूएन एसोसॉक में। अबाउट यूएन एसोसॉक फटाफट देख लेते हैं कि क्या है। ये one of the principal organs है यूएन की, और इसका काम क्या है, ये उन उन एरियाज में देखते हैं इकोनॉमिक, सोशल, एनवायरमेंटल इश्यूज जो वर्ल्ड स्टेज पे हैं उनकी इंप्लीमेंटेशन हो रही है, वेदर जो रूल्स डिसाइड किए गए इंटरनेशनल एरिना में वेदर वो इंप्लीमेंट हो रहे हैं नहीं हो रहे, और ये उन अचीव करना चाहती है डेवलपमेंट गोल, जो एस डी जीज हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, उनकी इंप्लीमेंटेशन का काम है यूएन एसोसॉक का। इसके अंदर 54 मेंबर्स इलेक्ट किए जाते हैं यूएन जनरल असेंबली द्वारा फॉर ओवरलैपिंग 3 ईयर टर्म्स।
और ये यूनाइटेड नेशन का प्लेटफॉर्म है फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट। उसके बारे में डिस्कस करना, उसके बारे में इनोवेटिव थिंकिंग करना, रूल्स क्या-क्या हमारे गोल्स होने चाहिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए, ये सब ये देखता है। लास्ट टॉपिक पे आ जाते हैं आज के, सूरीनाम New President. तो सूरीनाम एक देश है साउथ अमेरिका में, उसके नए प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं। कौन है वो देख लेते हैं, चंद्रिका प्रसाद संतोखी। ये जो आप पिक्चर में देख रहे हैं ऊपर वाली, ये है चंद्रिका प्रसाद संतोखी। इन्होंने संस्कृत में अपनी ओथ ली है प्रेसिडेंट की, होल्डिंग वेदास इन हैंड, हाथ में वेदा लेके संस्कृत में ओथ ली है, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और जो नीचे आप फोटो देख रहे हैं ये है कृष्णा माथोएरा, तो ये डिफेंस मिनिस्टर बनी है सूरीनाम की, और ये आर्ट ऑफ लिविंग प्रेसिडेंट थी, जो आर्ट ऑफ लिविंग है श्री श्री रविशंकर जी का, उसकी प्रेसिडेंट थी सूरीनाम की, तो ये अब बन गई है वहां की डिफेंस मिनिस्टर कृष्णा माथोएरा। ये मैप में आप देख सकते हैं, ये साउथ अमेरिका की एक छोटी सी कंट्री है नॉर्थ और नॉर्थ ऑफ द कॉन्टिनेंट में सूरीनाम, और इसकी कैपिटल है पैरामारिबो। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो International Affairs का जो rest of the world part है उसके ऊपर current affairs पे। तो दोस्तों अगर यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, and don't forget to hit the subscribe button and that bell icon, जिससे कि आने वाले ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में जुलाई current affairs सीरीज के साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड current affairs देखेंगे। तब तक के लिए bye bye and happy learning.